नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित कराई जाने वाली परीक्षा समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी की वैकेंसी जो है वो जल्द ही आने की आपकी प्रबल संभावना है और उसके मद्देनज़र कई सारे बच्चों ने ऑलरेडी तैयारी शुरू कर दी है या फिर कई लोग शुरू करने की सोच रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि Indian Geography की इस परीक्षा में कितनी इंपॉर्टेंस है, उसके लिए हमें कौन सी ऐसी बुक्स को फॉलो करना चाहिए जो कि आपके लिए सबसे ज़्यादा लाभकारी सिद्ध हो, और उसके साथ ही कि इस परीक्षा में जो स्पेशली RO/ARO की परीक्षा है उसमें आपका Indian Geography से किन किन चैप्टर से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं और कौन सा चैप्टर आपके लिए ज़्यादा प्राथमिक महत्व का है, कौन सा गौण महत्व का है, किसे हम लोग ज़्यादा बार रिवाइज करें, किसे हम लोग एक बार रीड करके भी छोड़ सकते हैं या केवल एक ही बार रिवाइज करें, लास्ट टाइम पर किसको रिवाइज करें, इन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको आज के इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो चलिए अपनी बात को शुरू करते हैं। सबसे पहली बात कि देखिए, जो Indian Geography है, यानी ओवरऑल अगर हम ज्योग्राफी की बात करें तो ज्योग्राफी इसका वेटेज आपकी इस परीक्षा में काफ़ी ज़्यादा है। और वैसे तो मैंने इसको अपने पहले ही एक वीडियो में बहुत अच्छे से डिटेल में सभी सब्जेक्ट्स से कितने कितने प्रश्न किस सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं ये सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिया है। पर आज हम लोग यहाँ पर ज्योग्राफी की बात करेंगे। आप उस वीडियो को अगर देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। आज हम लोग बात करेंगे ज्योग्राफी की। तो ज्योग्राफी में देखिए 2014 में इसमें प्रश्न पूछे गए 22 प्रश्न, 2016 में 18, 17 में 11 और 2016 में 25, 2021 में 23। तो अगर इनका एक हम मोटा-मोटा एक एवरेज बनाए कि आपकी परीक्षा में कितने कितने प्रश्न जो है देखे मतलब मिल सकने की आपकी संभावना है, तो वहाँ पर आप ये मान के चलिए कि लगभग आपको एक 20 प्रश्न जो है वो तो देखने को मिल ही सकते हैं। अगर हम यहाँ पर भी देखें तो पिछले जो वर्षों में पूछी गई 2016 का ये री एग्जाम हुआ था आपका, 2020 में करीब ये हुआ था। तो 2017 की परीक्षा हो प्री और मेंस, ये हम यहाँ पर बात कर रहे हैं स्पेशली प्री परीक्षा के बारे में, लेकिन जो मेंस की भी परीक्षा है उसमें भी कमोवेश इसी तरह का वेटेज हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो पिछली जो परीक्षाएं हैं उस हिसाब से 20 प्रश्न का आप ये मान के चलिए, चाहे वो प्री हो या मेंस, उसमें हमें वेटेज देखने को मिलेगा। और इतने के हिसाब से अगर आप देखिए टोटल परीक्षा जो होती है वो 140 और यहाँ पे 20 नंबर, तो ये एक अच्छा खासा इसका वेटेज है। अगर आप ज्योग्राफी को अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो आपका इस परीक्षा में यानी RO/ARO की परीक्षा में तो आपका प्रबल संभावना बनती ही है कि आप इसमें सफल हो सके। साथ ही अन्य कोई भी परीक्षा अगर आपकी जीएस जिसमें पूछी जाती है तो वहाँ पर ज्योग्राफी का अच्छा खासा वेटेज होता ही होता है। तो आपकी एक मतलब जो भी आप बुक फॉलो करें उससे आपके अगर सभी एग्ज़ाम सद जा रहे हो तो फिर आपको ऐसी ही बुक फॉलो करनी चाहिए। चलिए बैक टू our topic, अगर हम बात करें तो यहाँ पर 20 नंबर में इंडियन ज्योग्राफी से वो लगभग 14 प्रश्न पूछे जाते हैं और लगभग जो है 6 प्रश्न वर्ल्ड ज्योग्राफी से। ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, मगर एक आप रेशियो माने तो लगभग ये रेशियो रहता है कि अब यहाँ पर देखिए एकदम साफ पता चल रहा है कि ये जो है इंडियन ज्योग्राफी की यहाँ पर महत्ता ज़्यादा है। ये देखिए स्वाभाविक भी है, आप जब इंडिया में रह रहे हैं तो इंडियन के बारे में आपको ज़्यादा जानना भी ज़रूरी है। दूसरी बात कि आर ओ ए आर ओ में बेसिकली फैक्चुअल प्रश्न पूछे जाते हैं और फैक्चुअल प्रश्नों की अगर हम बात करें तो हमें इंडियन ज्योग्राफी में ज़्यादा ऐसे फैक्ट्स वो मतलब मिल जाते हैं इसको जब हम लोग पढ़ते हैं। वहीं वर्ल्ड ज्योग्राफी में जो है, वर्ल्ड ज्योग्राफी में कॉन्सेप्ट भी समझाया जाता है, तो कॉन्सेप्चुअल नॉलेज भी काफ़ी है और फैक्ट्स वहाँ पे कंपेरेटिवली कम होते भी हैं as compare to Indian geography. तो यहाँ से ज़्यादा प्रश्न जो है वो पूछे जाने की हर एग्जाम में ही संभावना रहती है। वो केवल यहाँ मतलब आर ओ ए आर ओ की बात नहीं है। अगर आप यूपीएससी को छोड़ दें तो बाकी लगभग सभी एग्जाम्स में वो इंडियन ज्योग्राफी का वेटेज वर्ल्ड ज्योग्राफी से ज़्यादा ही देखने को मिलता है। तो चलिए अगर इंडियन ज्योग्राफी की बात करें, जब इसका वेटेज ज़्यादा है तो अगर हमें ये बात पता चल गई तो अब हम लोग देखते हैं कि कौन सी ऐसी बुक्स हो सकती हैं जो हमारे इस इंडियन ज्योग्राफी के पोर्शन को कवर कर लें। आज हम लोग बेसिकली इंडियन ज्योग्राफी की ही बात करेंगे क्योंकि उनके ही टॉपिक्स वगैरह समझेंगे कि कौन सी ज़्यादा इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं या टॉपिक्स हैं। तो अगर हम लोग बुक्स की बात करें तो देखिए बुक्स में एक बहुत अच्छी बुक आती है पेरियार की, पेरियार की बुक्स है। वैसे तो मैंने आर ओ ए आर ओ के लिए सारी बुक लिस्ट की वीडियो एक बहुत अच्छी बनाई हुई है और वो भी आप देख सकते हैं। अभी यहाँ पर अगर इंडियन ज्योग्राफी भी देखें तो एक पेरियार की बुक है, दूसरी एक महेश बर्नवाल की है। इसके बीच में देखिए और का साइन लगा है, ऑब्लिक है, मतलब इन दोनों में से आपको कोई भी एक बुक ले लेनी है। साथ में आपको घटना चक्र की बुक लेनी है। घटना चक्र स्पेशली जो पूर्वावलोकन करके आती है, घटना चक्र पूर्वावलोकन जो बुक आती है उसमें आप लोग जो आपकी ये वाली है ज्योग्राफी की वो आप लोग ले लेंगे। तो इससे देखिए आपका क्या होता है कि सबसे पहले आप इसको देखेंगे अगर, तो इससे आपको ये समझ में आएगा किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। जो एक सिलेबस और प्रीवियस ईयर पेपर्स का एनालिसिस है तो उससे ही आपको समझ में आता है कि किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। और यहाँ पर जब आप ये समझ जाएंगे कि किस पोर्शन से ज़्यादा कठिन प्रश्न पूछे जाते हैं, किससे सरल पूछे जाते हैं, किस प्रकृति के प्रश्न पूछे जाते हैं, क्या मैप ओरिएंटेड ज़्यादा पूछे जाते हैं या नहीं, तो जब आप इसको समझ जाएंगे तो फिर आप इनमें से कोई भी एक बुक पढ़ लीजिए, वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। लेकिन अगर मुझे रिकमेंड करना हो तो मैं कहूँगा कि पेरियार, मतलब मैं इन दोनों ही बुक लगभग समान महत्व की हैं। महेश बर्नवाल बेसिकली इन्होंने सबसे पहले अपनी ज्योग्राफी की ही बुक निकाली थी, उसके बाद जब ये बुक बहुत ज़्यादा सफल हो गई हिंदी माध्यम के सिविल सेवा छात्रों के बीच में, तो उसके बाद इन्होंने सभी सब्जेक्ट्स की बुक निकालना शुरू कर दिया एनसीईआरटी सार संग्रह करके। परंतु ज्योग्राफी की इनकी बुक एक मास्टरपीस है। उसी प्रकार से अगर हम लोग पेरियार की बात करें तो पेरियार भी जो है वो एक्स आईपीएस हैं, एक्स तो नहीं है अभी, शायद वो हैं आईपीएस, आईपीएस की बुक है। और इन्होंने भी सबसे इसकी बड़ी खासियत यह है कि मैपिंग जो है, मैपिंग इन्होंने अपने ही हाथ से एक जो है फ्री हैंड कह सकते हैं कि फ्री हैंड मुक्त हस्त से इन्होंने मैपिंग वैपिंग से समझाया है अच्छे से। तो वो बुक अपने आप में काफ़ी रोचक हो जाती है क्योंकि उसमें समझना आसान हो जाता है। तो आप में से इनमें से जो भी बुक आपके पास है आप उसी से पढ़िए। और इनमें अगर कोई बुक नहीं है, मतलब अगर आप कोई भी बुक अभी तक ज्योग्राफी की नहीं लिए हैं तो फिर आप, मैं कहूँगा कि आप पेरियार ले लीजिए या फिर महेश बर्नवाल, जो भी आपका मन करे। और अगर आपके पास इनमें से ना हो कि कोई और है, जैसे वाणी की बुक आती है या कोई भी और आती है, तो वो भी आपके लिए उतने ही महत्व की है। अगर वाणी की बात करें तो वाणी देखिए थोड़ा सा पढ़ने में आपको बोरिंग लग सकती है, बोरिंग लग सकती है वो, क्योंकि उसमें फैक्ट्स काफ़ी ज़्यादा हैं। लेकिन आप ये मान के चलिए कि वो जब फैक्ट्स ज़्यादा हैं तो आपके उसमें प्रश्न लगभग सभी आपको जो है मिल जाते हैं। वो UPPSC के लिए वो भी बहुत अच्छी बुक है और लगभग सारे ही प्रश्न वहाँ पे उसको मिल जाते हैं। हालांकि थोड़ी सी वो कंटेंट ज़्यादा होने की वजह से उसको थोड़ा सा मतलब अझेल हो जाता है, मगर आप इसको अगर ऑलरेडी पढ़ रहे हैं तो आपके लिए यही बुक सबसे अच्छी है, क्योंकि जिस भी बुक को आप पढ़ रहे हैं उसी को बार बार रिवाइज करिए, ना कि आप इस बुक से उस बुक पे, उस बुक से उस बुक पे, ऐसे मत कूदिए, ठीक है। तो चलिए ये तो हो गया आपका बुक्स से संबंधित डिस्कशन। इसके अच्छा अलावा में एक लोग, कई लोग पूछते हैं कि एनसीईआरटी पढ़ना है कि नहीं। तो अगर एनसीईआरटी देखें तो ज्योग्राफी की जो इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी है, उससे पहले की भी जो एनसीईआरटी है वो सभी बहुत अच्छी हैं, लेकिन एनसीईआरटी आपकी जो है वो अवधारणात्मक समझ मजबूत करती है। और यहाँ पे आर ओ आर ओ में जो है वो बेसिकली आपके कॉन्सेप्चुअल प्रश्न ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो हमारे समझ से ऐसा मेरा मानना है कि एनसीईआरटी जो है बहुत ज़्यादा लाभकारी नहीं सिद्ध होगी। हाँ, अगर आप एनसीईआरटी को आ, साथ में इसके जो है इनमें से कोई बुक जोड़ना चाहते हैं तो फिर आपकी एनसीईआरटी एक बेस तो आपका मजबूत करेगी, लेकिन साथ में आप इन बुक्स को कर लेंगे तो इससे आपका जो है तैयारी बहुत मजबूत हो जाएगी। परंतु उसमें एक रिस्क ये है कि आपका हो सकता है कि समय तक जो है आपके ये सिलेबस ना कंप्लीट हो पाए अगर आप सभी सब्जेक्ट्स में ऐसा करने लगेंगे। तो इसलिए मैं इसकी सलाह नहीं दूंगा। बुक्स बहुत अच्छी हैं, मैं उसको मना नहीं कर रहा हूँ, परंतु मेरी ये सलाह है कि आप एनसीईआरटी को अभी जो है मतलब तवज्जो ना दें, आप इन पर जो है डायरेक्ट आएँ तो वो ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होगा। अगर ये बुक्स नहीं ही समझ में आ रही हैं तो फिर ज़रूर आप इस रास्ते से जा सकते हैं। दूसरी बात, कई लोग पूछते हैं कि लूसेंट से हमारा जो है वो Indian Geography हो जाएगा कि नहीं। तो लूसेंट देखिए आ, मतलब लुसेंट भी काफ़ी अच्छी बुक है, पर ये इनसफिशियंट है। अगर हम लोग UPPSC RO ARO की बात करें तो यहाँ पे ये इनसफिशियंट मानी जाती है, क्योंकि इससे आपको सारे प्रश्न मिल जाएं ऐसा दावा नहीं किया जा सकता है। तो चलिए ये तो हो गई बुक्स की बात। अब देखते हैं कि कौन सा जो है आपके टॉपिक्स ऐसे हैं जो कि Indian Geography के सेक्टर में आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना है, उनको बार बार पढ़ना है, बार बार रिवाइज करना है, लास्ट टाइम पे भी उसको रिवाइज करना है। और कुछ कई ऐसे जो है टॉपिक हैं जिनको आप एक दो बार भी पढ़ के छोड़ सकते हैं और उसमें बहुत ज़्यादा आपको ध्यान नहीं देना है। तो देखिए ये सारा जो टॉपिक्स जो हैं इनमें अगर हम लोग बात करें, देखिए जितना भी कुछ है ये सब मैं बता रहा हूँ केवल और केवल सिलेबस जो आपका है, सिलेबस और प्रीवियस ईयर पेपर इसके एनालिसिस से ही बता रहा हूँ। तो जब इन दोनों को आप मिला के देखते हैं तो फिर आपको समझ में आ जाता है कि किस पोर्शन से ज़्यादा प्रश्न आ रहे हैं। तो उसी के आधार पर मैं आपको ये टॉपिक्स बताना चाहता हूँ। आप लोग खुद भी इसे कर सकते हैं और इसमें कुछ भी ऐसा नया नहीं है, इसमें कोई भी मेरी धारणा नहीं है कि और लेकिन जो जो भी यहाँ पे फैक्ट्स पूछे गए हैं उसी के आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ कि टॉपिक्स जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। देखिए सबसे नंबर वन पे तो आप कृषि इसमें मान लीजिए। कृषि जो है आर ओ ए आर ओ की परीक्षा में, मतलब ये अपर पीसीएस में उतना ज़्यादा नहीं पूछा जाता है जितना ये आर ओ ए आर ओ की परीक्षा में पूछा जाता है। तो यहाँ पर कृषि जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है चैप्टर। उसके बाद आप बात करें तो एक अपवाह तंत्र करके चैप्टर होता है, अपवाह तंत्र, इसमें आपके नदी, झील, ये सब सारी चीज़ें, बांध, ये सब चीज़ें आ जाती हैं। तो उसको आप जलप्रपात वगैरह हो गए। तो ये जो है कृषि हो गया, अपवाह तंत्र यानी ड्रेनेज सिस्टम इसको इंग्लिश में बोलते हैं, कृषि को एग्रीकल्चर। तो इस चैप्टर को कर लीजिए। उसके बाद देखिए एक यहाँ पे संसाधन वाला चैप्टर होता है। संसाधन वाला चैप्टर ये अगेन जो है ये पीसीएस, अपर पीसीएस में उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना आरओ एआरओ में इंपॉर्टेंट है। तो ये जो स्ट्रेटजी मैं Indian Geography की बना के लाया हूँ ये बेसिकली आपके आर ओ एआरओ की परीक्षा को ही ध्यान में रख के बनाया है। जो पिछले पाँच छः जो एग्जाम्स हुए हैं उनको, उनके पैटर्न को देखते हुए बताया जा रहा है। तो देखिए कृषि हो गया, अपवाह तंत्र हो गया, उसके बाद संसाधन। संसाधन में आप चाहे वो खनिज संसाधन हो कि कौन सा कहाँ पे मिलता है, लोहा कहाँ पे और सोना कहाँ पे, कौन सी खदान में मिलता है, किस राज्य में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है, ये हो गया। ये थोड़ा सा बोरिंग भी होता है पर इसको आपको करना मजबूरी है और ज़रूरी है। तो खनिज हो गया या फिर ऊर्जा संसाधन हो गया कि अच्छा कलपक्कम वाला जो है वो परमाणु बिजली घर वो कहाँ पर है या फिर नरोरा कहाँ पर है, तो ये सब भी पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ पर एक संसाधन वाला हो गया, ये इनका आ, मतलब ज़्यादा से कम की ओर हम लोग बढ़ रहे हैं तो उसमें हम लोग देख रहे हैं। इसके बाद देखिए कि एक चैप्टर आता है भू आकृतिक प्रदेश।
भू आकृतिक प्रदेश। तो भू आकृतिक प्रदेश में बेसिकली होता क्या है कि जो पहाड़ या फिर पर्वत या फिर पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, हिमालय पर्वत हो गया या फिर प्रायद्वीपीय पठार हो गया, तट हो गए, ये सारी चीज़ें जो है वो भू आकृतिक प्रदेश में आती है। इससे भी काफ़ी मात्रा में प्रश्न देखे जाते हैं। उसी के साथ ही एक चैप्टर होता है जो आपका सबसे पहला चैप्टर होता है अमूमन सभी बुक्स में, वो होता है भारत परिचय। तो यहाँ से भी काफ़ी सारे प्रश्न देखे जाते हैं कि कौन सी सीमा जो है किस देश से लगती है, किससे नहीं लगती है, कौन सा लैंडलॉक स्टेट है, या फिर सबसे उत्तरी छोर क्या है, सबसे दक्षिणी छोर क्या है, साढ़े बयासी डिग्री की रेखा, ऐसे करके कई सारे प्रश्न जो है यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। इसके अलावा देखिए तो एक परिवहन और नगरीकरण ये मिल जाता है। परिवहन नगरीकरण लगभग समान महत्व का है कई बार जो है, लेकिन इसमें जैसे अब ये नगरीकरण है, आप ये मान के चलिए ये जो टॉपिक्स हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आप इनको रख लीजिए, तो आप लोगों को इनका बार बार रिवीजन करना है, ठीक है, इसका आप लोगों को बार बार रिवीजन करना है। और इसमें जैसे अब नगरीकरण का ही टॉपिक हो गया, तो ये ऐसा टॉपिक है जो कि हर बार एग्जाम में इससे एक प्रश्न आया है, भले ही एक ही प्रश्न आता है, वो आप कहेंगे कि इतना कम प्रश्न आता है तो इस पर क्यों करें, लेकिन जब हर बार ये आ रहा है और इसमें आपको पढ़ना कितना है तो केवल एक या दो पेज, बस एक दो पेज ही पढ़ेंगे आपका ये काम हो जाएगा। तो यहाँ पर आप ये समझ लीजिए कि मोस्ट इंपॉर्टेंट में अगर देखें तो ये सारे Chapters जो है ये ऐसे हैं जिनको आपको बार बार उसको रिवाइज करना है। आप कहेंगे कि ये तो कई सारे चैप्टर हो गए, तो ऐसा नहीं है, इसके अलावा भी कई सारे चैप्टर हैं, जैसे आपका जलवायु हो गया, वनस्पति हो गया, मृदा हो गया, भाषा हो गया, आपदाएं हो गया, ऐसे कई सारे Chapters हैं जो कि हम लोग उसको एक बार बस पढ़ लीजिए। बेसिकली पूरी बुक को एक बार तो पढ़ ही लीजिए, लेकिन उसके बाद रिवाइज जो है वो इनको ज़्यादा बार कीजिए और उनको आप जो है छोड़ भी सकते हैं या फिर कम महत्व भी देकर आपका काम चल सकता है। इसके अलावा देखिए कि हम लोग जो अपने टेलीग्राम ग्रुप पर हम लोग एक फ्री क्विज भी करा रहे हैं, जिसमें आपकी जीएस की, हिंदी की और करंट अफेयर्स की इसकी जो है क्विज कराई जाती है। और यहाँ पर हम लोग जो है इसका डेली बेसिस पे आपको क्विज मिलती है, जिससे आप लोग प्रश्नों को सॉल्व करके और यह भी समझ सकते हैं कि आप किस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, क्या आपकी तैयारी के स्तर है। ये और भी कई सारे इनिशिएटिव्स हम लोग ने आर ओ ए आर ओ परीक्षा को लेकर के ही शुरू किए, चाहे वो प्री के स्तर पे हो या मेंस के स्तर पे हो, स्पेशली हिंदी के स्तर पे या निबंध के स्तर पे। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को ग्रुप में देखने को मिल जाएगी। अगर आप लोग टेलीग्राम ग्रुप अभी तक नहीं ज्वाइन किए हैं तो उसे ज्वाइन कर लीजिए, आप लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और पूर्णतः निःशुल्क है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं तक था। उम्मीद है आप लोगों को इससे काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी ही हम लोग अपने किसी दूसरे वीडियो के माध्यम से आपके सामने आ रहे होंगे। नमस्कार।